हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study on munch Shiksha hub पे। बच्चे, जैसे कि आपको पता है कि एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, ठीक है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम सिलेबस कर रहे थे। पहले अपन इकोनॉमिक्स की सीरीज चला रखी है, एनवायरनमेंट एंड डिजास्टर मैनेजमेंट की सीरीज चला रखी है, तो अभी आप polity की पार्ट करेंगे। polity और गवर्नेंस का कुछ हिस्सा जो दे रखा है वो सारा का सारा हिस्सा आपको यहाँ पे कवर करवाया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा fundamental rights. क्या टॉपिक रहेगा? Fundamental rights, fundamental rights. देखिए, ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं है जहां पे अगर polity आती है और वहां से वहां पे फंडामेंटल राइट से क्वेश्चन ना आए। तो आप वही वही चीजें यहाँ पे करेंगे जो एग्जाम में वो पूछ सकता है आपसे, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिएगा, फंडामेंटल राइट की अगर हम बात करें तो ये आप बोल सकते हो कि ये moulik adhikar होते हैं ना, moulik adhikar होते हैं। वैसे भी इनके बारे में नॉलेज होना बहुत ज़्यादा जरूरी चीज़ें हैं, वो भी आपको बताएंगे कि कौन सी नॉलेज आपको होना जरूरी है, क्योंकि ये फंडामेंटल राइट किसी और के लिए नहीं है, हम लोगों के लिए ही है। और हम लोग ही, अगर हम लोगों को ही इनके बारे में नॉलेज नहीं है तो फिर ये वेस्ट है, ठीक है। और ये सबसे पहले इनकी डिमांड की गई थी, जो अपने संविधान करता थे उन्होंने सबसे पहले फंडामेंटल राइट्स की ही डिमांड करी थी। वो भी चीज़ें आपको यहाँ पे सारी की सारी पढ़ाई जाएंगी कि कैसे ये आ, मतलब भी अपने संविधान में ये संविधान में आए, ठीक है। तो सबसे पहले देखिएगा, संविधान का मैग्ना कार्टा इनको बोलते हैं फंडामेंटल राइट्स को। भाग तीन में ये लिखे हैं, भाग तीन। अगर आपसे पूछा जाए कौन से पार्ट में फंडामेंटल राइट है तो भाग तीन में। उसी तरीके से मौलिक अधिकारों की अगर हम बात करें तो ये बारह से पैंतीस, ये सबको पता होगा, ये बेसिक चीजें हैं, आप बेसिक टू एडवांस करेंगे। ये आर्टिकल आपसे पूछ लिया जाए तो बारह टू पैंतीस आर्टिकल में ये लिखे हुए हैं। यानी आपसे पूछ लिया जाए कि मौलिक अधिकारों का अनुच्छेद क्या है तो अनुच्छेद बारह से पैंतीस में इसका जिक्र, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कि संविधान का मैग्ना कार्टा इसे क्यों बोला जाता है, कि भाग तीन को संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। देखिए, मैग्ना कार्टा से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे मैग्ना कार्टा से आप क्या समझते हैं? देखिए, मैग्ना कार्टा बारह सौ पंद्रह ईस्वी की बात है, ठीक है। तो जो ब्रिटेन के किंग जॉन थे ना, ब्रिटेन के किंग जॉन थे, उन्होंने कुछ मतलब अपने नागरिकों के लिए कुछ अधिकार लिखवाए थे उसमें, ठीक है। ब्रिटेन के जो किंग जॉन थे उन्होंने अपने नागरिकों के लिए कुछ अधिकार लिखवाए थे।
कुछ राइट्स लिखवाए थे। उन्हीं मान लीजिए कि ये पेज है, ठीक है, ये एक उस टाइप पे कपड़े के वो होते थे और उस पे शाही से लिखते थे, है ना, कलम से लिखते थे। तो ये पेज थे, तो इस पेज पे उन्होंने अपने नागरिकों के लिए कुछ अधिकार लिखवा दिए। उन्हीं अधिकारों को क्या बोला गया, मैग्ना कार्टा बोला गया। अब यहाँ पे fundamental rights में भी तो क्या है, अधिकार ही तो है। तो इसी वजह से मौलिक अधिकारों को क्या बोला गया है, संविधान का मैग्ना कार्टा <clears throat> बोला गया, ठीक है। अब इनको बनाने का एम क्या था, ठीक है, इनको बनाने का क्या एम था, ये क्या पर्पस था, क्या उद्देश्य था मौलिक अधिकारों को। अब पेपर में क्वेश्चन यहां से कैसे आ सकता है, वो आपसे पूछ सकते हैं कि इनमें से ये बताइए कि मौलिक अधिकारों को बनाने का क्या उद्देश्य है और क्या नहीं है। है और नहीं है भी पेपर में देख के लिखा करो, बहुत सारे बच्चों के इस टाइप से क्वेश्चन गलत होते हैं। तो एम या उद्देश्य की अगर आप बात करें तो मौलिक अधिकारों का क्या उद्देश्य था, ठीक है। पहले आप हिंदी में लिखेंगे और इंग्लिश में अभी आपको इस चीज को बताया गया। व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास करना, व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास करना, व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास करना, सिंपल सी बात है। अब देखो व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास कैसे होगा, जब हम फ्री होंगे, हमारे पास कुछ राइट्स होंगे। अगर हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे तो हमारा जो व्यक्तित्व है वो कैसे निखर निखर के आएगा। यानी कि ह्यूमन बीइंग की पर्सनैलिटी को क्या करना, डेवलप the one's personality, किसी भी की भी पर्सनैलिटी को डेवलप करने का काम जो करते हैं वो करते हैं ह्यूमन राइट्स। उसके बाद में देखो सेकंड पॉइंट की अगर हम बात करें, सरकार की शक्तियों को सीमित करना। सरकार की, अब पेपर में बहुत बार बच्चे क्वेश्चन आता है कि सरकार की शक्तियों को कौन सीमित करता है, तो सरकार की शक्तियों को सीमित करते हैं फंडामेंटल राइट। अगर हमारे पास फंडामेंटल राइट है तभी तो हम सरकार के खिलाफ आवाज उठा सकते हैं, अदरवाइज Uh, क्या बोलते हैं, तानाशाही आ जाए तो हम सरकार के खिलाफ आवाज थोड़ी ना उठा पाएंगे। तो हमारे पास क्या है, फंडामेंटल राइट है कि हम सरकार के विरुद्ध आवाज उठा सकते हैं। तो ये सरकार की शक्तियों को क्या करता है, सीमित करता है। समझ में आई इतनी बात? To control the power of government, to control the power of government. ये बहुत बार बच्चे पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है कि कौन सरकार की शक्तियों को क्या करता है, सीमित करता है। उसके बाद में देखते हो लोगों के बीच में समानता, अगर सबके पास में सेम अधिकार होंगे तो समानता आएगी, सिंपल सी बात है। लोगों के बीच समानता कायम करना, लोगों के बीच समानता कायम करना, समानता कायम करना। आप आराम से बैठिए, माइक्रो नोट्स बनाइए, छोटे छोटे नोट्स, कंप्लीट नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएंगे। ये मिलेंगे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा आपको टेलीग्राम चैनल का और Shiksha hub एप्लीकेशन का। टेलीग्राम चैनल डाउनलोड कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। आप जाएंगे तो आपको लिंक मिल जाएगा और उस पर आप डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद में लोगों के बीच में समानता कायम करना। अब देखो, maintain the equal equality among people, ठीक है। चौथा जो है वो है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अब ये क्या है, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये क्या चीज है? वाक मतलब क्या होता है बच्चे? फ्रीडम, मतलब बोलने की स्पीच, स्पीच बोल सकते हो आप, ठीक है। उसी तरीके से अभिव्यक्ति क्या होती है? एक्सप्रेशन देना, है ना, किसी भी चीज को एक्सप्रेस करना। ये सारी की सारी चीजें किसमें आती हैं? Purpose of the fundamental right में। उसके बाद में नेक्स्ट है विधि के तहत सरकार का गठन। भी एक विधि होनी चाहिए तभी अब आप वोट डालते हैं, फिर उसके बाद में एम पी एम एल ए सरकार बनाते हैं ना, तो विधि के तहत सरकार का गठन ये भी क्या है? फंडामेंटल राइट है। उसी तरीके से शारीरिक, मानसिक एवं नैतिक विकास करना। नेक्स्ट है शारीरिक, शारीरिक, मानसिक एवं नैतिक विकास करना, यानी the physical, mental and moral growth एवं नैतिक विकास करना, physical, mental and moral growth. उसके बाद में नेक्स्ट है राजनीतिक, नेक्स्ट है बच्चे आपका राजनीतिक, सामाजिक, सामाजिक, आर्थिक एवं धार्मिक समस्याओं का दूर करना, आर्थिक एवं धार्मिक समस्याओं को धार्मिक समस्याओं को दूर करना, ये आपका क्या रहता है, एम रहते हैं। ये सारे के सारे, ये सेवन पॉइंट है टोटल, चार पहले करवाए थे, तीन ये कितने हैं टोटल, ये सारे के सारे। अब पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से ये बताइए क्या उद्देश्य है और क्या नहीं है, ठीक है। यानी इसका मतलब है कि पॉलिटिकल इशू हो गए आपके, सोशल इशू हो गए यानी सामाजिक हो गए, ठीक है, आर्थिक यानी इकोनॉमिक हो गए, और धार्मिक यानी रिलीजियस प्रॉब्लम्स जो होती हैं आपकी, उनको रिजोल्व करने का काम भी कौन करते हैं, फंडामेंटल राइट्स करते हैं, ठीक है बच्चे। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, आपसे पूछा जाए कि पह, सबसे पहले डिमांड किसने करी थी फंडामेंटल राइट की, ठीक है। सबसे पहले फंडामेंटल राइट की डिमांड किसके द्वारा की गई थी, तो देखिएगा फंडामेंटल राइट की डिमांड जो करी गई थी वो सबसे पहले एक लेडी के द्वारा की गई थी, जिनका नाम क्या था, एनी बेसेंट। याद रखना, ध्यान में रखना इस चीज को, एनी बेसेंट के द्वारा की गई थी, ठीक है। किसने करी थी, एनी बेसेंट, यानी मौखिक रूप से, यानी मौखिक रूप से इसकी डिमांड जो है वो कर गई थी, यानी वर्बल डिमांड थी ये एक तरीके से, वर्बल डिमांड, ठीक है, वर्बल डिमांड। अब यहाँ पे देखो जो रिटर्न डिमांड है, पहली रिटर्न डिमांड जो है वो किसके द्वारा की गई थी? पहली रिटर्न डिमांड, और ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चे, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, पहली रिटर्न डिमांड जो करी गई थी वो मोतीलाल नेहरू, जो जवाहरलाल नेहरू के फादर थे, मोतीलाल नेहरू जो जवाहरलाल नेहरू के क्या थे, फादर थे, उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठाईस में यानी उन्नीस सौ अट्ठाईस में की गई थी। किसके द्वारा? मोतीलाल नेहरू के द्वारा। इससे नेहरू रिपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। अब नेहरू रिपोर्ट किसके द्वारा लाई गई? मोतीलाल नेहरू के द्वारा। अब बहुत सारे बच्चे इसको जवाहरलाल नेहरू पढ़ते हैं, नेहरू रिपोर्ट ही लिखा होता है तो डायरेक्टली समझ लेते हैं कि जे एल नेहरू। नहीं, ये किसके द्वारा? इनके फादर जिनका नाम क्या था, मोतीलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। अब हुआ क्या, अब उन्नीस सौ अट्ठाईस में मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष थे, इनकी अध्यक्षता में एक मीटिंग हुई, एक कमेटी का गठन किया गया उस मीटिंग में, ठीक है। अब जिसमें क्या हुआ, संविधान का प्रारूप तैयार किया गया। क्या तैयार किया गया? संविधान का प्रारूप तैयार किया गया। और उस समय जो ब्रिटिश शासन का अपना सेक्रेटरी था ना, ब्रिटिश शासन का सेक्रेटरी था लॉर्ड बर्कनहेड था, लॉर्ड बर्कनहेड था। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैंने क्या बोला कि उन्नीस सौ अट्ठाईस में मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक मीटिंग होती है और उस टाइम संविधान का प्रारूप तैयार होता है और प्रारूप तैयार करते हैं जो संविधान इस कमेटी के आ, क्या बोलते हैं, मेंबर्स होते हैं, ठीक है। तो अब उस टाइम पे ब्रिटिश सेक्रेटरी कौन था, या आप बोल सकते हो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन था, लॉर्ड बर्कनहेड, ठीक है। तो इन्होंने उनको ये मतलब सौंपा कि हमें क्या चाहिए, fundamental rights चाहिए, ठीक है। तो अब लॉर्ड बर्कनहेड बोलते हैं कि भी ठीक है, तुम्हें fundamental rights मिल जाएंगे, तो तुम एक ऐसी रिपोर्ट तैयार कीजिए, तुम क्या कीजिए, एक ऐसी रिपोर्ट तैयार कीजिए जिसमें आप अपनी जो राज्य व्यवस्था है वो चलाना चाहते हैं किस टाइप से। अगर मान लीजिए कि आपको मतलब हम आपका देश दे देते हैं तो आप उस राज्य व्यवस्था को कैसे चलाएंगे, ठीक है। और उसके लिए एक रिपोर्ट तैयार कीजिए और उसमें कुछ प्रावधान लिखिए। समझ में आई ये बात किसने बोली थी? लॉर्ड बर्कनहेड ने मोतीलाल नेहरू को, ठीक है। अब उस इसने बोला कि इसमें वो सारे के सारे फंडामेंटल राइट लिखिए जो आप भारतीय लोगों के लिए चाहते हो। समझ में आई है। और जब उसने ये रिपोर्ट तैयार करी थी ना, उसी को क्या बोलते हैं, नेहरू रिपोर्ट बोलते हैं। समझ में आई है। ये किसने बोला था? लॉर्ड बर्कनहेड ने। किसको बोला था? मोतीलाल नेहरू को, ठीक है। कि आप एक ऐसी रिपोर्ट तैयार कीजिए जिसमें आप वो सारे के सारे प्रावधान लिखे जो फंडामेंटल राइट आप भारतीयों को देना चाहते हैं। उसी रिपोर्ट को क्या बोलते हैं, फंडा मतलब नेहरू रिपोर्ट बोलते हैं। अब देखो ये अब हुआ क्या कि उन्नीस सौ इकतीस में जो कराची का अधिवेशन हुआ, कराची का अधिवेशन हुआ, ठीक है, अधिवेशन हुआ। ये सबसे पहले कांग्रेस ने fundamental rights की डिमांड की दोबारा से, ठीक है, कांग्रेस ने डिमांड करी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी जो है, उन्होंने उस टाइम पे ये एक पार्टी हुआ करती थी बहुत फेमस, और आज भी ये चल रही है, है ना। तो वही इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात कर रही है जिसकी जड़ें स्वतंत्रता के पहले से ही बहुत अच्छे तरीके से कायम थी भारत में। तो अब यहाँ पे देखिए, इन्होंने उन्नीस सौ इकतीस में मोतीलाल नेहरू की इस जो डिमांड थी इसको दोबारा से रिपीट कर दिया कि हमें तो चाहिए, ठीक है। अब उन्नीस सौ अब जब इन्होंने ये डिमांड करी ना, तो अंग्रेजों ने बोला कि उन्नीस सौ पैंतीस का जो भारत शासन अधिनियम है ना, उसमें हम क्या कर देंगे, आपको fundamental rights लिख के दे देंगे, ठीक है। अब उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम जो है, इसका संविधान पे डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि यहाँ के उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम से तीन सौ अनुच्छेद ऐसे के तैसे उठा रखे हैं और सबसे ज्यादा असर है, और ये काफी बार क्वेश्चन में भी, पेपर में भी क्वेश्चन आया। तो अब उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम तो आया, लेकिन fundamental rights के बिना। यहाँ पे fundamental rights इन्होंने नहीं दिए, जबकि अंग्रेजों ने बोला था कि हम आपको fundamental rights दे देंगे उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम में, लेकिन ये नहीं दिए गए इसमें। तो अब अब क्या हुआ कि उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में क्या होता है, एक कमेटी का गठन गठन होता है जिसको आप बोलते हो तेज बहादुर तेज बहादुर सप्रू कमेटी, तेज बहादुर सप्रू कमेटी। सारे के सारे पॉइंट स्टेप वाइज चलेंगे, कुछ भी इधर उधर नहीं होगा, ठीक है। ये तेज बहादुर सप्रू कमेटी ये गठित की जाती है जे एल नेहरू के द्वारा। किसके द्वारा? जे एल नेहरू इस कमेटी को गठित करते हैं, ठीक है। अब इसमें मतलब भी जो भी अधिकार थे, मतलब जो फंडामेंटल राइट लिखे गए थे, उनको दो भागों में इसने डिवाइड कर दिया। जवाहरलाल नेहरू ने कितने भागों में डिवाइड कर दिया? दो भागों में, ठीक है। क्या क्या? पहला पॉइंट, जिनको छीन लिया, ऐसे फंडामेंटल राइट जिनको छीन लिया जाए छीन लिया जाए तो आप कोर्ट में क्या कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं, यानी जो चैलेंजेबल है। और दूसरा ऐसा कि जिनको छीन लिया जाए तो कोर्ट में आप चैलेंज नहीं कर सकते, यानी नो चैलेंज। समझ में आई है इतनी बात? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि जब ये तेज बहादुर सप्रू कमेटी जो है ये गठित की गई किसके द्वारा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा नाइनटीन फोर्टी फाइव में। इसने क्या किया, जो नेहरू रिपोर्ट में जितने भी अधिकार लिखे हुए थे उसको कितने भागों में डिवाइड कर दिया, दो भागों में डिवाइड कर दिया। वो कौन से कौन से थे? एक वो जिनको छीन लिया जाए तो आप चैलेंज कर सकते हैं, और दूसरा वो जिनको छीन लिया जाए तो आप चैलेंज नहीं कर सकते।
अब जिनको छीन लिया जाए उनको चैलेंज कर सकते हैं, वो तो आपके moulik adhikar बन गए, बाद में जाके क्या बन गए, moulik adhikar. और जिनको छीन लिया जाए और फिर आप चैलेंज नहीं कर सकते, वो आपके कहलाए बच्चे डी पी एस पी, यानी आप इसको क्या बोल सकते हो, directive principle of state policy, यानी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये कहलाए। क्लियर है? तो टू अब आपसे ये पूछा जाए राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो है वो कहाँ से निकल के आए हैं, वो नेहरू रिपोर्ट से निकले। लेकिन ये नेहरू रिपोर्ट ने जो ये सभी ये लिखे थे ना, ये आयरलैंड के संविधान से लेके लिखे थे, ठीक है, आयरलैंड के संविधान से अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में इनका जिक्र है। और उसी तरीके से ये जो moulik adhikar है आपको पता है ये यू एस ए से लिए गए हैं, ठीक है, और अनुच्छेद बारह से पैंतीस में इनका जिक्र है, और ये भाग तीन में सम्मिलित है और ये भाग चार में सम्मिलित है। होप सो आपको ये सारी की सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। अब बारह से पैंतीस अनुच्छेद में आप बहुत अच्छे से पढ़ेंगे fundamental rights, ठीक है। अब आर्टिकल बारह जो है, आर्टिकल बारह जो है इसमें राज्य की डेफिनेशन जो है वो दे रखी है, यानी राज्य की परिभाषा दे रखी है, राज्य की परिभाषा के बारे में बता रखा है, ठीक है, कि स्टेट, डेफिनेशन ऑफ स्टेट। अब आप मेरे को क्या करेंगे, कमेंट करके बताएंगे कि एक राज्य की डेफिनेशन होती क्या है, यानी एक राज्य अगर आपसे पूछा जाए कि एक राज्य की अगर हम बात करें तो एक राज्य क्या होता है, समझ में आई है? अगर मैं आपसे पूछूं कि एक राज्य एक्चुअल में क्या होता है तो आप क्या बताएंगे, समझ रहे हो इस चीज को? तो राज्य की अगर आप बात करें क्या होता है तो ये सारी की सारी चीजें आप मेरे को कमेंट में लिख के बताएंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम आर्टिकल बारह से शुरू करेंगे और फिर चलेंगे। ये fundamental rights हैं जो लगभग तीन क्लासेस में अपने खत्म होंगे। फर्स्ट क्लास थी ये, तो जितना हो सके सीरीज को दबा के देखिए। पॉलिटिकल साइंस आपको पेपर से पहले कवर करवा दी जाएगी और ये मेरा दावा है कि ऐसी पॉलिटिकल साइंस आपको यहाँ पे, मतलब भी एक बात बोलूँ, हरियाणा वाले चैनलों पे तो नहीं करवा रखी होगी, ठीक है बच्चे। तो thank you so much, channel को सब्सक्राइब कर ले। पी डी एफ जो है वो आपको telegram channel link में है, वहाँ पे आपको मिल जाएगी। Thank you so much.